चंद्रियान 3 फ्राइडे दो बजगर 35 मिनट पर लॉंच किया जा चुका है दोस्तो अब तक United States, Russia and China ही lunar surface पर soft landing कर पाए है अब इंडिया lunar surface पर soft landing करने वाला world का चोथा देश बन जाएगा जो की किसी भी country के लिए एक big achievement है तो गाइज इस वीडियो में हम जानेंगे चंद्रियान 3 के objective के बारे में एंड चंद्रियान को कैसे चंद्रमा तक पहुचाया जाएगा So welcome back friends, this is Mohit और आप देख रहे हैं Information 360 चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्स्राइब कर लिजे सबसे पहले जानते हैं चंद्रियान 3 के objective के बारे में तो दोस्तो चंद्रियान 3 का सबसे पहला objective है lunar surface पर soft landing करना एंड चंद्रमा के environment का scientific experiment एंड वहाँ पर available resources का पता लगाना दोस्तो अगर बात करें चंद्रियान 3 mission life की तो इसकी complete life है one lunar day जो की चोदे अर्थ दे के बराबर होता है दोस्तो चंद्रियान 3 को LVM3 M4 vehicle से launch किया गया है दोस्तो इस vehicle की height है 43.5 meter and lift of mass है 642 ton LVM3 rocket vehicle में 3 fuel engine का use किया गया है number 1 S200 booster, number 2 L110 liquid fuel engine and number 3 C25 high thrust cryogenic engine तो चलिए step by step मैं इन तीनों engine के बारे में आपको बताता हूँ कि कौन सा engine किस time काम करता है सबसे पहले बात करते हैं S200 solid rocket booster के बारे में जिसमें लगबग 205 ton solid rocket fuel भरा हुआ था ये booster rocket को take off करने के लिए thrust provide करते हैं जो कि rocket के दोनों side में लगे हुए होते हैं ये engine दोनों booster के बीच में लगाया गया है जिसमें 115 ton liquid fuel भरा हुआ है रोकेट के लगबग 44.60 km उपर उडने के बाद L110 engine start होता है दोस्तो जब ये engine start होगा तब तक total 117 second में रोकेट पहुँच चुका होगा लगबग 62.17 km दोस्तो लगबग 62 km पहुँचने के बाद रोकेट से दोनों booster separate हो जाते हैं रोकेट के 144 second के travel के बाद अब नमबर आता है PLF के separation का PLF यानि payload fairing जो की रोकेट का टोप वाला हिस्सा होता है देन 305 second के बाद L110 engine रोकेट से separate हो जाता है इसके 2 second बाद लगबग 307 second पर C25 cryogenic engine स्टार्ट होता है इस C25 cryogenic engine में लगबग 28 ton liquid oxygen and liquid hydrogen होता है 307 second से स्टार्ट होने के बाद में 954 second पर cryogenic engine बंद हो जाता है और उससे satellite separate हो जाती है इसके बाद satellite के panel open होंगे and module अर्थ के चक्कर लगाना स्टार्ट करतेज़गा लगबग 20 से 22 दिनों तक Earth orbit के चकर लगाने के बाद module moon के ओर्ज़ में enter करेगा अब module उसी प्रकार moon के चक्कर लगाएगा जिस प्रकार उसने अर्फ और्ज़ ओर्ज़ से चक्कर लगाएगा ये mission टोटल 1 lunar day का होगा जो अर्थ के 14 day के equal होता है दोस्तों आजगी वीडियो में इतना ही नेक्स वीडियो में मैं आपको बताऊंगा module lunar surface पर land करने के बाद में किस प्रकार work करते हैं thanks for watching आप देख रहे थे information 360 वीडियो अच्छी लगे तो comment जरूर करना है